तेज मूसलाधार बारिश, रात का समय, यही कोई आठ बजे होंगे। सीता अपने दोनों बच्चों को साथ लेकर घर लौट रही थी। सीता जब सोलह की थी, तभी उसका ब्याह हो गया। हीरा नाई उस समय चालीस का था। सीता के माँ बाप ने देखा कि खुद की दुकान है, अपना कमाता खाता है। चालीस का हुआ तो क्या हुआ? बिटिया खुश रहेगी। और हर शुक्रवार जब दुकान बंद रखता है तो भी घर पर यूँ ही नहीं पड़ा रहता, बल्कि हाथ ठेला चलाकर मजदूरी भी करता है। शर्मा दीदी ने आज देर तक घर पर रोक लिया था और काम खत्म करते करते रात हो गई। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। एक ज़ोर की बिजली चमकी और सारे शहर की लाइट गुल। गुड़िया उस समय तीन साल की थी और बन्नो कुछ छह बरस की। सीता ने गुड़िया को सीने से लगाया और बन्नो का हाथ ज़ोर से पकड़कर चली जा रही थी। घर जल्दी पहुँचना ज़रूरी था। हीरा की तबीयत जो ठीक नहीं थी। चलते चलते अचानक सीता को एहसास हुआ कि जैसे कोई पीछा कर रहा है। कल्लू ने सीता का हाथ ज़ोर से पकड़कर अपनी ओर खींचने की कोशिश की। सीता के साथ ये कोई पहला वाकया नहीं था, लेकिन माँ बनने के बाद सीता अब सिर्फ़ सीता नहीं रही थी। राक्षस से लड़ने के लिए भवानी बनना वो जानती थी। कल्लू हाथ छोड़, आदमी बीमार है, घर जल्दी जाना है। सीता ज़ोर से चिल्लाई, लेकिन ये क्या? कल्लू ने तुरंत सीता का हाथ छोड़ दिया। सीता स्तब्ध, आश्चर्यचकित, शैतान शरीफ कैसे बन गया? लेकिन कल्लू के अंदर का शैतान तो अब जाग रहा था। उसकी नज़र सीता को छोड़ बन्नों पर थी और ये समझते सीता को देर न लगी। सीता ने नीचे पड़ा पत्थर उठाया और दे मारा उसके सिर पर। बन्नो भाग, गुड़िया को लेकर भाग, सीता ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी। तेज बारिश, अंधियारी रात, सड़क पर कोई नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ़ मूसलाधार बारिश। बन्नो एक गली में गुड़िया को लेकर दुबकी बैठी चुपके से देख रही थी। कल्लू के सिर पर खून सवार था। सीता को एक तरफ़ धक्का दे कल्लू फिर बन्नों की तरफ़ बढ़ा। बन्नों की तरफ़ उसने कदम बढ़ाया ही था कि पीछे से सीता ने ललकारा। कल्लू का उस पर अट्टाहस कर बन्नों की तरफ़ कदम बढ़ाना सीता के क्रोध की पराकाष्ठा थी। एक ज़ोर सी बिजली चमकी और कल्लू को सीता का चेहरा दिखाई दिया। सीता नहीं, साक्षात भवानी सामने थी। सीता ने पास पड़ी लोहे की रॉड से वार किया, अंतिम वार, और कल्लू वहीं ढेर। कल्लू का अट्टाहस, उसका दुस्साहस, माँ की ललकार और अंतिम प्रहार बन्नो गुड़िया के साथ सब देख रही थी।
इस दुनिया में जीना एक संघर्ष है और संघर्ष तब और बढ़ जाता है जब आप स्त्री जाति में हो। सीता अपनी बेटियों को सिखा देना चाहती थी संघर्ष से जीने और लड़ने का हुनर। बारिश थम चुकी थी और घर भी अब नज़दीक था। लाइट वापस आ गई, लेकिन हीरा नाई की जीवन ज्योत अपने अंतिम समय में थी। बन्नों को अपने सीने से लगा हीरा आशा भरी नज़रों से सीता को बस एक टक देखे जा रहा था। गुड़िया बापू बापू की रट लगा रही थी और हीरा बस आँखें खोले निढाल पड़ा था। बच्चों के रोने की आवाज़ सुन आस पड़ोस के रिश्तेदार आए, बच्चों को संभाला और सीता का ढांढस बंधाया। हीरा की लंबी बीमारी और बढ़ते खर्चे ने रिश्ते नातों की परिभाषा समझा दी थी। जब ज़रूरत थी पैसों की तब तो कोई ना आया। अब आए हैं दुख दर्द दिखाने ढोंगी कहीं के। मुझे किसी ढोंगी रिश्तेदारों की मदद नहीं चाहिए। सीता मन ही मन बड़बड़ाई। अल सुबह घर पर रखे हाथ ठेले पर ही हीरा के शव को रख चल पड़ी शमशान घाट। बन्नो और गुड़िया उसके पीछे पीछे। सीता ने निर्णय लिया, अब अकेले ही आगे बढ़ना है और उद्देश्य सिर्फ़ एक, कल्लू जैसे लोगों से भरी हुई इस दुनिया में अपने बच्चों को इतना सशक्त बनाना कि वो संघर्ष कर सके, लड़ सके, बिना रुके, बिना थके, बिना डरे। दुनिया में सभी लोग खराब नहीं होते, कुछ अच्छे भी हैं। जैसे कि वो पुलिस इंस्पेक्टर जिसने सीता को मामले से दूर रखा क्योंकि कल्लू और उसकी अपराधी प्रवृत्ति को वो अच्छी तरीके से जानता था। और जैसे कि शमशान घाट के वो पंडित तिवारी जी, जो कि हीरा नाई के बड़े मुरीद थे, हमेशा बाल उसी से बनवाते थे। सीता की इच्छा का सम्मान करते हुए उन्होंने सामाजिक परंपराओं और बंधनों को तोड़ा। पूरा क्रियाक्रम सीता के हाथों करवाया। बन्नो पास खड़ी सब देख रही थी। माँ के हाथ में अग्नि, बापू का धधकता शरीर, गुड़िया का बिलक कर रोना और माँ की आँखों का सूखा पानी। बाल मन ना जाने कितने तूफानों का सामना कर रहा था। सभी क्रियाक्रम होने के बाद अब नई शुरुआत करनी थी, लेकिन फिर वही दूसरों के घर झाड़ू पोछा करना सीता के मन में खटक रहा था। घर के बाहर घूमते हुए उसकी नज़र अपनी ही दुकान पर पड़ी। हीरा ने शादी के बाद दुकान का नाम सीता सैलून रख दिया था। बस निश्चय किया कि हीरा की जगह अब वो खुद लेगी। हीरा ने अपने जीते जी सैलून का काम सीता को सिखा दिया था, लेकिन समाज के डर से कभी करने नहीं दिया।
शुरू शुरू में दुकान में कोई नहीं आता, सब एक औरत को देखकर बिचक जाते और जो आते भी वो कल्लू की तरह होते। खैर, ऐसे कल्लू से निपटना तो सीता अच्छे से जानती थी। एक औरत का सैलून चलाना भारतीय समाज और परंपरा के विपरीत है, ये जानते हुए भी सीता अपने निर्णय पर अडिग थी। कुछ हफ़्ते गुजरे धीरे धीरे मोहल्ले के लोग अपने बच्चों को लेकर आने लगे और सीता सैलून एक बार फिर चल पड़ा। कुछ पैसे आए तो सीता ने बच्चों का दाखिला एक पास के सरकारी स्कूल में करा दिया। एक दिन पंडित तिवारी जी मोहल्ले से गुजर रहे थे और उनकी नज़र सीता सैलून पर पड़ी। पंडित जी अपने आप को रोक ना पाए, दरवाज़ा खटखटाते हुए अंदर गए। सीता ने पंडित जी को देख प्रणाम किया। दीवार पर हीरा की तस्वीर देख पंडित जी की आँखों में आँसू उमड़ पड़े। पंडित जी बोले, बेटा, मैंने जीवन में ब्याह तो नहीं किया, लेकिन ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूँ कि कभी मुझे बेटी दे तो सीता जैसी बेटी दे। एक पंडित के मुख से नाई की स्त्री को बेटी की तरह मानना, सीता तो बस पंडित जी से लिपट कर जैसे बिलख पड़ी, लगा बापू फिर लौट आए हैं। हीरा के जाने के बाद यह पहला मौका था जब सीता के आँख में आँसू थे। पंडित जी जहाँ भी जाते, सीता के संघर्ष की कहानी ज़रूर सुनाते, चाहे वो विवाह संस्कार हो, मुंडन या फिर अंतिम संस्कार ही क्यों ना हो। अब तो मोहल्ले की औरतों ने भी आना शुरू कर दिया। सीता का संघर्ष लोगों की ज़ुबान से होता हुआ अखबारों की सुर्खियाँ बन गया। दिन, महीने, वर्ष गुजरे, बच्चे बड़े हो गए। सीता ने बन्नों को सरकारी कॉलेज में दाखिला दिला दिया। पार्ट टाइम कोर्स का अपना फ़ायदा है पढ़ते पढ़ते कुछ कमाया भी जा सकता है। पांचवी पास सीता समय बीतने के साथ साथ पढ़ाई के बारे में काफ़ी कुछ जान गई थी। सीता ने अब अंतिम फैसला लिया। हीरा के जाने के बाद निश्चय किया था कि बिटिया को अपने पैरों पर खड़ा करके रहूँगी। कॉलेज से लौटते वक्त बन्नों की नज़र दुकान के बोर्ड पर गई। सीता सैलून की जगह लिखा था, सीता ब्यूटी पार्लर। सीता ने दुकान की चाबी बन्नों को सौंपते हुए कहा, बेटा, बहुत थक गई हूँ, अब कुछ आराम करना है। बन्नों ने अम्मा को सीने से लगा लिया।